असलम अलेकुम रहमत अलाहिव बरकातू आज हैं हम तार्ड क्लास का सैवंध चाप्टर रिहाइश गार सबके लिए शेल्टर फर ओल्ल सेवंधा चाप्टर after की बाद सेवंधा चाप्टर है इस सब्ता आपके मुटालिय के बात कर ने उसके के बारे में से लिए शेल्टर Is तु को आपके मैं पूंपर हें रिहाइश गार सिंगा अब यह और रहाइशी मकाम आपको अ का सीखते ही वह बता जरूरत है, मुक्तलिफ अक्साम के मकानात निशानदाही कर सकेंगे गेर मोजो रहाइश हालाद की वजुभात मालुम कर सकेंगे आब हवा पर मनहसी रहाइशगा होंके तन्हाओं का पता लगा सकेंगे और फहम हासिल कर सकेंगे जनवरों परिंदे और हश्रात के लिए भी रहाईशगा की जरूरत होती है इंसानों के लिए ही नहीं बलके जनवरों के लिए परिंदों के लिए और हश्रात के लिए भी रहाईशगा जरूरत होती है तो अब हम चले हमें मकानत क्यों जरूरी है रहने के लिए जरूरी है धूप से बचने के लिए जरूरी है बारिश से बचने के लिए सरदी से बचने के लिए गर्मी से बचने के लिए और गिर्दोगबार और जंगला जंगली जानवरों से बचने के लिए हमें मकानत जरूरी है एक दिन राजू इसके दादा जान एक इन्हें ने देखा कि एक वह सिधा मकान की जगा नया मकान तामीर करकिया जा रहा है तो यहां पर और नार्माल हाउस से भी अच्छा एक बिलिंग बन रहे हैं तो अब दादा जान भी और दोनों पी बहस चाल रहे हैं यहां पर देख सकते हो ग्रैंट फादर उनके दादा ज यहां पर है ना क्या बोड़ते सको खप्रिल का घर और पक्ता हाउस अपार्टमेंट अब हम अब हम मालूम करेंगे कि कई साल पहले लोग किस तरहा की जिंदगी अब यहां पर देखूं यहां पर देखूं यहां कहां पर है अब हम मालूम करेंगे कि कई साल पहले लोग किस तरहा की जिंदगी गुजारते थे पहले जमाने में क्या करते थे फ्रहां गारों में रहते थे बाद में जोंप्रिया में रहते थे फूस के घरा बोलते ना जोंप्रिया में रहते थे बाद में मिठी का कच्छा मकान में र अपने बुजरुगों से गफ्तवी किजिए और मालूम किजिए किस खिसम के मकानात में रहते थे पहले जमाने के लोगा जो भी बुड़े लोगा अपना को दिखे तो अपना दादी दादा या परदादी परदा ऐसा कोई भी रहे तो उनसे पूछो कि आप लोगा कैसे घर म सब्सक्राइब के लिए दर्जजर अमवार बार इनसा कर दें मौसम आब औहवा दस्तियाब तामीर यशिया माशी हाला जगे की दस्तियाब आए हम मक्तली फिसम के घर और इन में रहने वाले अफ्राद से मुटालुपत मालूमा की लिए करेंगे मैं चंछया हूँ मैं नला मला के घने जंगलाथ में रहता हूँ यह मेरा मकान है हमारे हटरा को किराफ के पई जान्वर और परिंदे रहते हैं मेरे वाले इन जंगल से हमां फिसम के फल बैसले शहद इमली और साबन के बीज एकटा करते हैं और इन्हें बाजार में फिरॉवत करके घर के लिए जरूरी तर्कारिया साबून साउदा सलाफ करिदते हैं चंचया का मकान का मुशाहिदा की जिए यह है उनका मकान यह मकान कैसा है क्या यह मकान आपके मकानां से मक्तलिफ है अगर हां तो किस तरह मक्तलिफ है मेरा नाम राजू है, हमने जॉंपडी में रहते हैं, जिसकी दीवारे भांस से बनी गई है, इसकी छट घास भूष नारियल के पत्ते या ताड के पत्तों से ठके हुई है, मेरा नाम मेरी है, हम कवेली के घर में रहते हैं, इसकी दीवारे इंट और सिमेंट से बनी गई है, धाल कर धूप में सुखाया जाता है, मकान की दीवारे और च्छत इन्हें मिठी के इंडों से बनाई गए है, मकान मौसम गर्मा में ठंडा रहता है, I'm Joseph, we live in this stone house, the wall and roof are made of stones, this type of house is found in Royal Seema District, I'm Raj Razia, we live in the third floor of star apartment, the wall are made of bricks, cement and wood, the roof is made of concrete, it is built on pillars, I'm Rasaul, we live in a pakka house villa, the walls are made of bricks and cement, there are four rooms in our house, the floors are lined with marbles, there is a beautiful garden and car parking area, I'm Shailu, we live in a tent, tents are made on canvas, cloths, bumbos, poles are used as a support, we move from place to place in search of living, we also find construction workers putting up tents at building sites, military soldiers put up tents at their workplace, people working in the circus should set up tents because they move from one place to another, caravan, it is a house on wheels, it can be driven from place to place, what kind of house do you live in, houses that keep changing location and can be moved to other locations are called temporary house, houses that cannot be moved or taken to different locations are called permanent houses, kacha house and pakka house, we have learnt about different types of houses, houses are divided into two categories, they are kacha house and pakka house, the house made of mud and straw are called kacha house, all huts are kacha houses, the house made of bricks, sand and iron are called pakka house, they are very strong, they are very strong, caravan, this kind of house is designed to be cleaned on the ground, aeasai makaanat ko aeghe se dousre jaga mentafil ka saktay hai, aeasai makaanat jen ke mokamaat tabdeel hoote rate hai, inheek mokamaat se dousre mokamaat tuk mentafil ka jaja saktay hai, arzi makaanat kehlate hai, aeasai makaanat jen ko harakat nahi kia jaja saktay hai, nahi inheek makaanat tuk mentafil nahi kia jaja saktay hai, mustakil makaanat kehlate hai, kacchhe aar pake makaanat, ab tak ham moktaelifism ke makaanat ke baare baren malumat haasil ka chukye hai, makaanat ko dho zumbro meen taksim kiya hai, eek hana kaccha makaan eek pakka makaan, mittia aur ghaas se banen gaye makaanat ko kaccha makaan kehet hai, tamam chopriya ka shumar kijye makaanat mein hoote hai, aur in terrette aur pholaad se, aearan se banen gaye makaanat ko pakka makaan kehet hai, yee bhoot mazboot aur pahaya dhar hoote hai, different types of roofs mazboot chhata bhoot different types ke rahethe hai, eek naa kya bhoot te reka ke rahethe, sheeton ke rahethe aur khabeli ka rahetha aur kya kankrit se banen ke rahethe, aur ghas se banen rahethe, yee hai poore, you notice that the roofs of all houses are not alike, some are flat and some house slope, chhat ke maktalif aqsaam, makaanaat ke baare, hisse ko chhat kehet hai, chhat ke maktalif aqsaam ke hoote hai, thodei hanae slope bhi hai, thodei flat bhi hai, concrete ki chhat ye, flat bhi hai, dhati sheet ki chhat hai, ee slope niche, paani gira hai, paani gira hai, paani niche gira hai, ee saha hai, chhat slope hai, ee saha, aapne gaur kiya hai, tamama makaanat ke chhatin, ee saha nahi hoote hai, baaz mastha, aar baaz dhalwaan hoote hai, yee haa pe example bhi dihi hai, paani daalti ki, thodei observe, niche dhal dhete aisa, aameen pa rakhiti hohee sheet, hee paani daalti, ee in per rakhiti hohee sheet, aar yaa pe daak, dhe in per rakhiti hohee sheet, kaisi hai, mandathe vella sheeto men, koon si sheet se paani, tezhi se niche ki jaanib beheta hai, koon si, koon si, tab taad hai dhokho, woh isse niche ki jaanib, jaldhi beheta, aagare jumpri ki chhat, paokta makaan ki chhat ki taara, mazthar ho, to kya hooga, makaam mein dhastiyaaf sahulathe, नलार मटीन क्रसे वाली जी एक कृमरा इस पहले हैं डूर्ट कहले और आराम को ding, stairs, garden, water facility, electricity facility, doors, windows.... neat and tidy иllaся house may not have all the facilities but still it is important to keep our house neat and clean some houses look clean when we look at such houses, we feel that the things are arranged well some houses look ugly whatever the type yalla house might be a hut a tile house or a pacquenn house if we keep things in order it will look neat and tidy एक लीन हाउस गीप सब्स हैल्दी आपके पडुसी के मकान के दाउरा कीजिए और वहां पर दस्तियर सभूलतें को मिशाइद कीजिए यहां पर है कि और शापाई में दाउन सभूलते मिसर हो या ना हो मगर मकान को साफशुत्रा रखना जरूरी है क्या आप अपने मकान को स अगर हम अपने घरों के अत्राव किना पच्छरे को श्राफ के बगर ऐसे ही छोड़ दिये तो क्या होगा अगर आप अपने घरों के अत्राव किना पच्छरे को श्राफ के बगर ही छोड़ दिये तो इससे बदबो पैदा होगी और मच्छरा और मक्हियों की अफजाईश होगी कच्छरे को हमेशा घरों से दूर भेंकना चाहिए लहाजा मकां से गोड़े कोड़ा करकट को वक्ता वफखतन साफ करते रहना जरूरी है बेगर लोग लक्षमन अपने गाउं से विशागा पटनम को नकल मकां करता है और यहां मुलाजमत की तलाश में हैं इसके खांदान को चांद दिनों तक राइलवेड स्टेशन पर खायम करना पड़ा क्यूंकि इन्हें रिहाईश के लिए कही जगा ना मिली इसलिए इन्हें फलाइवर के नीचे गुजार करना पड़ा क्या आपने कभी फलाइवर के नीचे और पाहियों में रहने वाले लोगों को देखा आपने पहीयों में रहने वाले लोगों को देखा बाज लोगों को रहने के लिए मकान क्यूं मैसिंद नहीं इन्हें कौन-कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है जब आप आईसे बेघर लोगों को देखते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है हम आप आप आनिमल्स चैनलों के लिए रिहाईश गाओ होना जुरूरी यह नहीं सर्दी गर्मि बार्डे दुश्मनी से महफूज रखता है मुक्तलिफ जनवरों के लिए रिहाईश गाओं मुक्तलिफ होती है चंद जनवरों जंगलों में और साथ जिंदगी गुजारते हैं चंद आपने रिह पारिंदें हैं और गॉंचला में रहने वाले पारींदे वालते हैं। थाइगा लाइन गारों में रहते हैं। पुट्टे रोड़ों पे रहते हैं। मशलीया और वील जैसे जानदार पानी में रहते हैं। मेंडक और मगरमज जैसे जांदर पानी और फुश्की दोनों मुकामत पर बसिंदे की बसार करते हैं क्या आप जानते हैं कि चान जनवरों की रिहाइश गाह में नहीं होती बाद जनवर जैसे बंदर हाती हमेशा जंगलों में घूमते रहते हैं कोई रहाइश गाह में नहीं होती हैं अब अब बनाने के लिए तहनियों、 इस परिंदे को देखें किया आप बता सकते हैं कि यह क्या कर रहे हैं यह अपने बच्चों को गिजा परहम कर रहे हैं यह चुड़ियां हैं यह दरख्त या मकाना के लकडियां के शहतरों पर अपना गुंसला बनाते हैं गुंसला बनाने के लिए यह काडियां घाज भूस प गुन्सले की निचली सरे में एक सुराख बनाता है हमने सीखा कि परिंदया और जैनवरों अपने रिहाईश गाहें बनाते हैं हमारे अधराफ वकिनाफ कई तरह के हश्राद भी पाय जाते हैं यहापर अब हश्राद के बारे में आये हैं हश्राग के भी रिहाईशगा होती है, शेहत की मखी का छत, मखडी का जाल, रेशं का पतंगा, कुत्ता बिल्ली मखी, चिपला कर वेपुरे, प्यारे बच्चों, मैं किट्टी एक बिल्ली हूँ, मैं सुमंत और इसके घर वालों के साथ रहती हूँ, मैं जर्री नामे चुहे का इंतजार कर रही हूँ, जो मेरे साथी है, और वो बिल में रहता है, बंटी एक कुता है, जो इसका घर के नाल में आराम कर रहा है, गाए भैड बक्री भी हमारी साथी ही रहती है, मगर इदे घर से बाहर रखा जाता है, अब मेरा साथ बावर्ची खाना जैसे, बाज आजर आती है, हमारे घर के सहें में कवे तोते और गिलहर्या ने अपने रहाइश गाहें बनाई है, वो मैं भूल ही गई, चिपकली और गिरिगेट भी वहाँ पर रहती है, हम सब इसी जगे पर मिल जूल कर रहते हैं, सुमान स्कूल जाने से पहले मुझे गिज़ा और पा जनवरों के ताइन मेरे रहम दिले, वजिश्टा पीर के दिन स्कूल के रास्ते में हमने दरख्त से गिरा हुआ परिंदे का एक घुसला देखा, माय ने देखा कि वो अंडे से भरा हुआ है, राजु ने इन अंडे को तोड़ना चाहा, लेकिन माय ने इसको रोका, और कर घुचले को हिफाज़त के साथ इसके मकाम पर रख लिया, राजु और अमला दोनों मिलकर नारा लगाया के जनवरों और परिंदों को नुसान नहीं कहुंचाना चाहिए, अब ये सबक से हमने क्या सिखा, मकान हमीर पनहा देती है, और हमारी हिफाज़त करती है, हमारे परिंदे और जनवरों के भी रहाईशगा होती है, यहां तक शेल्टर फर और लेसन कंप्लीट हो चुका है, अब नेक्स्ट लेसन देखेंगे, लेट से स्टावल चुकेदा, और उससे पहले इसके थोड़े कोशन आसे सम और अब तक लेसन पूरा कंप्लीट कर चुके हैं तो फोछ समत मया चुनिए लिकिलगा हूँ और सब्सक्राइश रेसन देख़ देखेंगे, बिक्स अबेर लोहे सा बने-डेजरि भेनावा ने रहते हैं, अब इजल से बना हूँ घर हो रहते हैं, और फोच्टे साटी बना हूँँ अधारे पहा हैं पहियों में बना हूँ है आलमुस्ट अब हम नेश्ट चाप्टर देखेंगे लेट्स ट्रावल हुगदर और ये ये कोशन अब ये है ना इसके थोड़े बीट्स भी देखेंगे अपन ये चाप्टर के नेश्ट वीडियो में देखेंगे इंश्ब्र के इन्श्णलाई पर लेट्स ट्रावल तो इस सबक से हम क्या सीखिए हैं सफर और तरसील से मतालुक उफ्तवू करेंगे हमलो नखल में इस्तमाल होने वाले अश्या अलामती साइन बोर और तरसील के जरीय की जराइयों की शनाखत करेंगे हमलो नखल से जुड़े मकामात जैसे बस चान, रेलवे स्टेशन, पेट्रोल पॉंप वगएरा की चनाखत कर सकेंगे माजी और दूरी हाजीर के जराइय हमलो नखल के माबैल परक्त कर सकेंगे मक्तलिफ अश्याख, मशागिद, मक्तलिफ तरिफों से दावराग कीएंगे मकामात से मतालुक अपने मुशाहिदात, पज्रूबात, मालुमात वगएरा रिकार्ड कर सकेंगे आओ गीद गाये गते लाइक इसके बारे में तो अपन यहाँ पे देखेंगे मनु डैविड सलीम भावना बहुत खुश है क्योंकि वो करनुल में एक साइंस नमाईश में हिस्सा लेने जा रहे हैं यह सब मंडल परिक्षत प्राइमारी स्कूल पंच लिंगालिया के तुल्बा हैं तमाम दोस्त मिलकर सफर से मतालुक उफ्तव कर रहे हैं मेरा नम सलीम है मेरे वालिद और वालिदें तामिरात इलाखे में काम कर रहे हैं वो रोजाना तंगतुंगा भद्रा नदी को पार करते हुए अपने काम पर पहुंचते हैं मैं नमाईश को मेरे वालिदें के साथ आऊँगा मेरा नाम मुन्नु है मेरी वालिद आटो ड्राइवर है मैं मेरे वालिद के साथ आटो से आउंगा गी मेरा नाम भानु है मेरे वालिद डॉक्टर है मैं अपने वालिद के साथ कार के जरी पहुंचूंगी मेरा नाम डैविड है मेरे बड़ा भाई करनोल में पढ़ाई कर रह मैं अपने तुल्बा के साथ बस के जरी नमाईश देखने जाओंगी जो यह बस्टैंड बस बस्टैंड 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 इस फ्लाट फ्लैट फॉर्म बोर्ट और यह लाइट यह बस्टैंड पर फैशनजर तस्वीर में मौझूद सावारियों के नाम लिखे और मकाम जहां तमाम बसे रखते हैं बस्टैंड कहलाता है मुक्तलिक मकामाद से पहुंचने वाली बस्टैंड में रखती है बस्टैंड में रखते हैं मुसाफिर के लिए बस से उतरने और चड़ने के लिए बस्टैंड में प्लाट फॉर्म मौझूद होता है आपने बस्ट बाइक पर चलती हैं और आड़ जहां पानी पर चलती है हवाई जहाज और हेलिकॉफटर हवाँ में उड़ती है मेरा नाम अनील है मैं जिला कन्नोल में मचला पूरी गाउ में रहता हूँ हमारे गाउं में ग्रिवल कंकर के सड़क मौजूद है अगर हमारे गाउं में कोई शक्स इजाना चाहता हो तो इसको कई तरहा की सड़कों पर सफर करना प्रता है सबसे पहले इसको मिट्टी की सड़क पर सफर करते हुए खरीबी गाओं संचामला पहुंचना है फिर कांकरेट सड़क के जरी करनों पहुंचना है जहां से बस्ट में सफर करते हुए तार की सड़क के जरी है थरवल पहुंचना है सड़कों के भी नाम होते हैं आप जानते हैं कि बाद सड़क ऐसे होते हैं जिनके मकसूर्स नाम होते हैं बाद सड़कों के नाम सरकारी दफ्तार से मनसूब होते हैं हस्पिटल रोड पंचायत आफिस रोड बाज चड़कों को अहम शक्सियत के नामों से मुसम किया ज़ता जैसे पटेल रोड गांधी रोड वगरा मश्गिला मुन्नौ और इसके दोस्त ने करनूल शहर में करनूल शहर का पर है मैं हटक गई मैं करनूल शहर में हस्बजर साइ साइन सांप बोड का मुशहिए किया इनहोंने अपने मुलन से इन सांप और इनके निछ alluded दा लिखे गरे बयानात दर्यावन मुवाद्ध की मुझा कि अपने मुल्म से इन साइन बोड और इनके मीझत से लिए communityयों के बाफिक सोब्सद्द्द्द्द्द्द्द्द् यहां पर है और मुन्नू और इसके दोस्त सड़क से गुजर रहे थे इन्हों ने देखा कि तमाम सवारिया स्वर्फ रंग का सिगनल देखकर रुख गए जब सब्स सब्सिग्नल जाहिर हुआ तब तमाम सवेरिया आगे बढ़ने लगे इन्हों ने चंद दिगर सिगनल और स दो कर्मेंट ऑफ इंडिया इस प्रोमोटिंग दा यूज ऑफ एलेक्रिक्स एंड सी एंजी वहिकल्स वाई मेरी साइकिल मुन्नू बहुत खुश है क्योंकि अज इसका सालगीरे के मौके पर इसके अबू से एक साइकिल तोफे में दिये हैं यह इसकी साइकिल है मुन्नू साइकिल के मुफ़िफ हिस्तों के ना मालू करना चाहता है क्या आप इसकी मदद कर सकते ही अदत को मुतालखा खांदान में दर्ज किजिए पेडल सीट हैंडिल च्रेन और पहिया सवेरियों के लिए गज़ा सवारियों के लिए गज़ा मुन्नू ने इसके अबू से तोर्फ पाज़ा से तमाम पेडल बान धते गज़ाने के लिए किस चीज की ज़रूत होती है ज़रा के अदिए तक स्वारियों के लिए कि जुच ज़रा थे हैंशन का प्राइव कि बत्री सवारियों में कई एक हिस्ताम की ऐन्स इस तमाल की जाती है वार्निंग देखो यहां पर पेट्रोलियूम फाइर नाइजल अनमा नो स्मोकिंग करना और मोबैल भी यूज नहीं करना और स्विच अप इंजन्स को स्विच आफ करना पेट्रोल बंक के तरीब हमला नखल के दिगर सवार्या है अब तक हमने मुक्तलिप हमिलन ममत असे हैं। बार इस अइसलिगांन के तक आफिए हैं। इस अवारिया रोजनार जिंदेगी में कैसे इसकामाल होते ही हैं? 108 है, जस्ट पेशेंस को हास्पिटल को लग जाने के लिए ही इंपोर्टेंट एमर्जनशी के लिए यूस होते हैं ए रोड रोलर है, और फाइर इंजर्न और यह क्या है? और यह क्या है? आएक में सामब और इसका lowest गो्तर है इसकामे में वे आएक आएक के लिए हाह कहँ एणे के लिए होने है यह भर्रह दिए अवार δू में ठावक में उसेद जीने डिएखोलę में मुनगरच्ज सहिं का airways waterways are the main means of the travel means of transport different different materials are used to concrete tours we have to follow the traffic rules to avoid accidents vehicles need fuel to move हमने कैस्टिखा एक मखान दूसरे मखान तक सफ़र कने के लिए हम लोग नखल के मुखतरीफ जरायें का इसमाल करते हैं सडके हवाई रास्ते और अभी रास्ते हम लोग नखल के अहन जरिया है सडकों की तामिर में कई तरह कैसी इस्तमाल की जा सकती है हाधिसा से बशने के लिए हमें टॉफिक की उसूल अपनाना चाहिए सवारियों के चाहने के लिए एंधन की जरुवत होती है यहां तक एक चाप्टर कांप्लिट हो जबार अब नेच्स टर नाइंध की टॉफिक एवर्ववन और सब मिलकर रहें इस सबक के मतलब के बाद तुलबा क्या क्या सीखेंगे मिल चुलकर रहने की ऐहमियत का फाहिम हासिल करेंगे और सबसे मतलब गुफ्तव कर सकेंगे तरसिल के मुक्तलिफ जराय और अश्या की शनाक अब तर्सील के मुक्तलिफ तरीकों का फाहिम हासिल कर सकेंगे मुक्तलिफ ख्यालाट और इनके इज़ार का फाहिम हासिल कर सकेंगे मनाना जाता है माई नहीं जानता को जिबान से आदा किये बगर किस तरह जाहीं कर सकते हैं कि क्या आप जानते हैं रख्स करने वाला डैंसर बहर बहर उक पहिया फंकार मुक्तली फलामते की जबान का इस्तिमाल करते हैं. यë IUD और ये MUDRAS पर इस्तिमाल करते हैं. Dancers, Mimis, Arteis, Use Different Forms of Sign Language. Dancers Use MUDRAS to Express Feelings and Emotions. हम अपने ख़यालाद का इजरी इस तरह करते हैं, अपने ख़यालाद और जजबात को एक दूसरे से शिर्ग करने ही तरसीर का अहम मकशल है तरसीर दो तरहागी होते ही जबान के ज़रीए विरबल के ज़रीए चहेड के ताजिरात और इशारे की जबान के जबते लोग रास्तरावाद को इशारक गूता mana । इमोजिस तस्वीर में ज़ाय कियें गए जजबाद का मुशार किजिए इन्हें इमोजिस कहा जाता है करना ती वी के सरी मालुमात का ही पॉस्ट कार्ट फोन कॉल मेल और टेक्स्ट मेसेज वगईर के रहते हैं। अपने अपने ख्यालात करें हैं। दूर से प्रिजिटल दौर तक जो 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 जाहिर करते हैं दौर मकामात पर रहने वाले लोगों से राप्ता कायम करने के लिए मुख्तलिफ तरीक एक्टिया किया जाते थे जैसे ढोल बजाना दूएं के जरी अशारा देना खबूतर के जरी घोड़ा सवारिया पैदल चलने वाले लोगों के जरी एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक खतोम रिजनिया वववेरा दूर हाजिर में दूर मुकामात पर रहने वाले लोगों से ई-मेल टेक्स्ट मेसेज और मेसेंजर्स याप वगएर के जरी राप्त खायम किया जा रहा है दिए गए अलामते इशारे का मुशाहिदा किजिए यहां पर है दूसरे से अपने खायलात को जाहिर करें के लिए स्कनल करते हैं लुक अगिवन साइंस कम्यूनिकेटिंग टो साइंस इस कॉल साइं लांग्वेज डेफ एंडम पीपोल्स यूज साइं लांग्वेज तो कम्यूनिकेट विप अधर्स थिंक और डिसकस्ट परिंदे से फशल की ह्वाज़द के लिए खेतो में आंताव पायकिसान इंसानी शखल के पत्व nella पॉत्तले रफदें पुत्ल और सभल्ड़ शंभ समझते हैं कि क्येटमें फशलuju वाजय कैले नहीं जाहिर का एक टरीखा क्या परिंदे और जनवरों एक दूसरे से अपने ख्यालत को जाहिर करते हैं। बस्री तरसील आंकों के जरीये देखकर ख्यालत का जाहिर करना। केच्वा और घूंगा जैसे जानदर जब कभी खौफ पर शिकार होते हैं तब वह अपने सर को अंदर की खींच लेते हैं। खुशी के मौफ़ पर खुट्थे अपने दूम हिलाते हैं। समी तरसील यह बस्री देखने के जरीये और आँखों के जरीये। समी अपकानों के जरीये सुनकर ख्यालत का इज़ार, हाती जंगरते हुए दूर मुखामत पर मौझद हातीयों की जूंड से राप्ता कायम करती है। बेडिया जूंड में मौझूद दिगर बेडियों से चिखते हुए राप्ता कायम करती है क्या कभी आपने पालतू कुट्टे को आपके पायर चांटते हुए गौर किया कुट्टा ऐसा क्यों करता है कुट्टा और बेडियों अपने बच्चों को चाट कर महबत का इज़ार करते हैं और इन्हें पाक साफ लगते हैं इनके महर का पैदा करते हैं बंदर और बेवों अपने महबत का इज़ार करने के लिए एक दूसरे पर हाथ तक फेरते हैं वगल रक्स शहत की मक्या में बस्री तरसीर का एक तरीखा है मजदूर मक्या गिजा से मुतालब मालूमात को रक्स के जरीए जाहिए करती है कीमियाई तरसीर कीमियाई मादों का इस्तमाल करते हुए ख्याला का इजहर बिल्यों अशियां को अपने पायरों से घर 75 हुए इन में अपने वो पायदा करती है दुश्मनों की शनाखत करने के लिए सांप और कुटे अपने सूंगने की सलाहियत का इस्तमाल करते है हमने क्या सीखाँ इस सबक से अपने ख्यालात और जजबाद पर एक दूसरे से तबादिला जाहिर करना इस दशीर करते है कि खेलात का इजहर दो दो दॉटरा से किया उसकता है रास्टते न सकानाय कि लिए पोस्ट कार्ड्स, सैल फून से उसक्राAllah को को लिए जाहते हुए फॉन को पर ही घजा सकता है। इतलए गअ का लिए हम खेला दो... तरसिल के लिए मुनासिब मोखों पर मुनासिब आलात का इस्तमल के अधाद है जानवरों के ताइब हम दर्दी का इज़ार करें नान वेर्बल तरसिल के अच्छन तरीखे लिखिए इंटरनेट है फोन इमेल्स है पुरे नान वेर्बल है अब नेक्स है तेन्थ लेस्ट गेम्स एंड रीक्रियेशन्स यहां पर एक राइम है अब हम इस सबसे क्या सिखेंगे मुक्तलिफ इसन के खेल और तफरीख से मुता ने खेलों के उसूर वजाब्त की पाबंदी करते विए जजबे खैली को अपनाएंगे क्लाप यूर हैंज रिजल शेजड़ को अपनाएंगे यहां प्लेंग गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें इस व्यूजब बच्छे बहुत महनत से यल्म हासिल करते हैं और हमेशा आक्तसारी मशागिल में मुश्कूल रहते हैं. बाद आवकाद एक ही हिसम के काम अंजान देने और मसलसल काम करने से हम सस्त और बौरित महसूस करते हैं. हमें राहत और खुशी की भी जरुरत होती है. इसलिए हमें तफरीख की जरुरत होती है. जिससे हमें खुशी हासिल होती है. खेल तफरीख का एक जर्या है. इसलिए बच्चों को खेलना बहुत पसंद है. मुक्तलिफ खेल खेलते विए वो अपने आपको सहत मंद रख पाते हैं. दर्जजजार मशागिल दिये गए हैं. आपको खुशी में फ़रहाम करने वाले मशागिल हैं. तीरना, खेलना, घरेलू, काम करना, यहाँ पहेदे को. रसी खेलना, स्किपिंग करना, चुपन चापी, और थैली का खेले. यह खेला, खेलके, खुशी होते बच्चे. ख्चो खबडी, यह गेम्स भी खेलते हैं. वो खेल जिन है घर के अंदर खेला जाता है. घर में खेले जाने वाले खेल. इंडोर गेम्स कहलाते हैं. लट्थु, चिन्नी, चकर, टेबुल, टेनिस वगourगेम्स वगएरा घर में खेले जाने वाले खेल है. outdoor games कुंसे ये हैं ये पुरे indoor games है कैरम से टषे से इंड़ गैम से outdoor games आक है कबड़ी k cuecouse एकça outdoor games एक dod Kellinee हां चीख करने के लिए या अपने जिसां को सुकून बखशने के लिए अन्जाम देते हैं तफरीख कहलाता है लोग अपने दिल्चस्पी के मताबिक मुक्तलिफ मशाविल अफ्टियार करते हैं जैसे मुतालिया करना खेलना मुसक्री सुनना रख्ष करना फिलीम बैट्टी टीवी देखना बागबानी बागबानी सफर करना वगड़ा पार्क और शमंदर का साहिले तफरीक के चंद मखामाथ है रोटपर की आवाज आरी है आप लोग आलाइट लेजिए उसको कुछ ने कर सकती हो क्रिकेट वॉलीबॉल सोंचे और बहिस कीजिए वो खेल जिन्हें खेल मैदान क्टे मैदान में क्हेला जाए तुट्टियों के दारां, चरीता इसका भाई और इनके अबू मिल कर खेलते ही, बाद आउकात बहर में कहले जाने वाले खेल और बाद आभॡ़ मैदान में एक क्रिकेट और रोबाल फाफ्पो आपने अबू के साथ घर में शत्रंज और कार्रम्स, खेलती है kabari is our state game hockey is our national game kabadi is our state game in village children plays different games like a erudu pengkolatla kothi komachi bongarala atla puli mekka mukkagilla atla tokrbilla nila bunda karrabilla etc there are our local games is इसमे मैं तो कुछ भी ने इसलिए नहीं आरे वार्स भी देखके है समझों प्रोड पर खेलते हैं तो देखके हैं क्योंकि मेरे घर में मरद अच्छा बाहर में बेचते हैं चोटे जब बच पर में लेकिन आप रुका नहीं सकते हैं गेम्स एंड मेटेरियर्स खेल और दरकार अशिया ठनी चरीता और सिंधूर सिंधूर तीनों मिलकर बाल खेलने के लिए एक डेंदर खरीदा चंद और तर चंदू और तरून गली और गिली डांडू ले गई चंदू के अबू ने मुखामी तोर पर दस्तियाब लकडी की मदद से गिली डांडू टिक टिनी क्रिकेट खेलने के लिए रंग और रसी का खेल खेलने के लिए रसी के इस्तामाल करते हैं क्रिकेट खेलने के लिए गेंद बैट स्टेप्स दार क्या है लाफनी चरीता संदार क्या है बाल बैट स्टेंप्स रिक्वार्ट तो प्ले क्रिकेट टेनिस वालीबल बास् सब्सक्राइब करते हैं। एंकरेज योपोडर सिस्टर और फ्रेंड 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 बॉइस एक्वल कैपिफुल और यहां पहले को बच्चे टीवी देखने आया एलेक्ट्रिकल आलाज से वीडियो गेम्स खेलने की तर्चा देते हैं मगर इन अश्यां के स्तमाल से इनकी बस् की बस्तार तक और तक की बच्ची सब्सक्रण से नियुक्त लेखित करिए। बच्चा कढ़ मि environmental language के लें और थारीध तक को अनजम देने के लड़गें तव्यायं के लिए लड़क पहलें दोनों मसावी पेडाने सलाहियत फैर लोगों हो ती ग्रूप तोर पर काम करने के सलाहियत होती। तब्वज्ज्च मर्कूज करना सबर को एक्षव करने की सलाहियत होती। खेलों में शिकस्त को खौबू करने और कामियाभी परकुशी का इधार करने जैसे मावन हयात महारत फिरुकपादी जल्द बाजी का मजाहिरा किये बगएर अपने बारे में अपने बारी का इंतजार करने का आदत फिरुकपादी किसी भी मैच को जीते के लिए टीम में दूसरे के ताइद करें और एक दूसरे का इहतराम करें इसे सिर्फ तम को जजबे अश्तमा टीम स्पिरुट कहते हैं अगर टीम में जजबे अश्तमाई का साथ ना खेलने से क्या होगा साम पर पहुंचे से खवफिजदा ना हो इस खेल में उपर नीचे होता रहना आम बात है सफेद और सियां खानों में राजा और रानी रहते हैं यह चैस्स हो रंगीन कांच की गेंद पाई जाती है जीतने के लिए किसी एक पर निशाना लगाना है यह ना यह गोलिया आप पर नहीं मगर परवास करता है काईट गेम रूस ऑल गेम्स हाव रूस यह पार्टिसिपेशन इस इंपोर्टेंट जीतो यहारो लेकिन खेल में शामिल होना खेल खेलना वो इंपोर्टेंट है तमाम खेला खेलों के उसूर वजाप होते ही जिन पर आम करना हर खेलाडी के लिए लास्म होता है खेल के दौरान उसूल अजबत पर अमल करना जरूरी है किसी भी मौकर पर उसूल अजबत को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए हार और जीत को मद्द नजर रखकर बगएर खेल में शिर्कत करना एहम है हार जाते बोलके खेल न क्या हमें हमेशा खेलों में उसूल अजबत पर अमल करना जरूरी है हां हमें उसूल अजबत पर अमल करना चाहिए जहां कहीं भी खेल में हिस्सा लेते हो हमें चाहिए कि उसूल अजबत पर अमल करें रोजाना खेलने से सहित बरकरार रहता है दोस्ताना तालुगत होती है अब यहां पर लास्ट रहे सबक से हम क्या सिखेंँ जीर्टलन सभी कि एवर्लेटर आफ्टर स्कूल स्कूल आवर्स चीडरर लाव टो फे प्लेट प्लेट अम क्रिवाइशन प्लेट टेम से घेम्स इंसाइड आउज और काल इंडोर गेम्स गेम्स प्लेट इंड ओपन फिल्ड फिल्स और प्लेग्राउंड और नौन आज ऑटर ऑटबर गेम्स चिल्ड में डालब कांसेंट्रेशन पेशन एंड टीम स्पिरिट हम एच उड़तु में स्कूल के आउखाद के बाद बच्छों बच्छें को रोजाना चाहिए बच्छें खेलना पसंद करते हैं खेल तफरीख का एक जरिया है खेलों से बच्छे सहतमन्त अंदुरस और खुशी रहते हैं वह घर में खेलने वाले खेल और इंडोर गेम्स कहलाते हैं माइदान में खेले जाने वाले खेल को आउड़ गे प्रिट हो जाएगा यहां रास्ता इस सबक्से हम क्या से किंगे पड़ोसिया और पड़ोसियां के बारे में कुफटबू करेंगे तरफ जानिब सिम्त और कोनों की वजाहत कर सकेंगे हद बंदी की निशान लैंडमार्क्स अलामत और नक्षर से आगाई हासिल करेंगे और आरे मकानात और रास्ते देखें इस दोरान इसे मामिला रास्ते तलाश कीजिए याद आये इसने एक राशी रशीले में देख देखती थी आपने मां से पूछा मामो जान का घर कहा है हम वहां तक किस तरह पहुंचेंगे या आपको मामो जान का घर का रास्ता मालूम है मामो ने जवाब दिया हाँ मैं जानती हूँ चलो चलती हैं तुम भी इस रास्ते को गवर से देखो सोचिए कि हर्शा ने अपने मामो के घर पहुंचने तक कौन कौन से मकामाद देखी हैं अपने मामों के घर पहुंचने के बाद हरशा, इनसे, इनके घर का पता मालूम करने में पेश आई, उलजन का हाल सुनाया, इस पर इन्हों ने जवब दिया कि यह उखने मकाम पर खेले मकामمكن नहीं सकती, इनके मकान के अतरफ वकिनफ का ही मकानात है इन मकानात में बसने वाले हमारे पडोसी है हमारे मकान के अतरफ वकिनफ पाई जाने वाले मकानात हमारे पडोसीयों के कहलाते हैं हमारे पडोसीयों में पार्क, मंदिर, नदी, खेत वगईरा भी पाई जाते हैं हर पड़ोसी में चंद सहूलयते पाई जाते हैं जो हमारी जिंदगी को आराम दद बनाती है हर्शा ने अपने मामो के घर के अतरफ वकिनव को मुशायदा किया इसने देखा कि घर के सामने आम का ये एक बड़ा दरफ थे घर के पीछे की जानीब ये एक कौवा है इसे देखा कि घर के दआ ज्रानीब ये बड़ी इमारत है और दख जानी चुट हो और महीं झ hack हर्षा के घर के आगे सामने शाजर के मामो के घर के पीछे क्या है अ सैट्स क्या है नौर्थ यार होल हूल ये हममरा घर है इसके इधर साइक और साइट एसट आगे साथ पीछे नौर्थ ऐसा आगे पीछे ऐसा में दूसरे दिन समा हरशा जब नींद से बैदार हो तो इससे बड़ा ताजब हुआ क्यूंकि इस घर के दहलिज से तलू होता हुआ सूरज नजर नहीं आ रहा था इसने अपने अमा से पूछा कि ऐसा क्यूं है और तलू होता दिखाई दे रहा है जबके हम अपने घर के देहलीज के आगे खड़े होकर सूरज को तलू होते हुए देखते हैं यह सुनकर मा ने जवाब दिया कि मामु जान का घर शुमाल की जानिब रुक के हुई है और यह भी देख दिखलाया कि सूरज दूसरे सिम्त में तलू हो र है तो आगे सिम्त मश्रीक है और आपके पीछे की जानिब मौजूद सिम्त मगरीब है और बाए जानिब बाए जानिब वाले सिम्त शुमाल और दाए जानिब वाले सिम्त जुनुब है तमाम सिम्त मुस्तकील होते हैं आम तो पर इन्हें शुमाली सिम्त से महसूब किया ज किसी मुखाम इमारत या गाउं से मुतासील मुख्तलिब सिम्टों में पाई जाने वाले मुखामात को हुदूत को मालूम करने के लिए हमीं सिम्ट और कोनों का मालूम होना जरूरी होता है दो सिम्टों के दर्मियन पाई जाने वाले इलाखे को कोना कहते ही यहां पे दिखको शुमाल शुमाली मश्रिक, शुमाली मश्रीक, शुमाली मश्रीक, शुमाली मश्रीक, यहां पे है तस विए अप दिख सते हैं एक बार दिखेंगे तो आप समझ माझाएं कि इंशाल। In the olden days, silos used to find directions with help of the positions of the sun and stars and the movements of the wind. Nowadays, we use a compass and GPS, GPS का फुल फां, global positioning system to find a direction. Harsha expressed his doubts to his uncle that if your relatives are a new person wanted to come to his house, how could they recognize the way to his house? His uncle said that their house was nearer to the panchayat office. Harsha, अपने शक्त का इजार करते हुए अपने मामो से पूछा कि अगर कोई रिष्टे इदार या नए शक्स इनके घर आना चाहता हो तो वो घर का पता किस तरह मालूं करेंगे? मामो ने जवाब दिया कि इनका घर पंचायत अफिस के खरीब है. अगर मकान के खरीब कोई मशूर मकाम या इमारत हो तो इस मकाम, इस मकान का पता लगाना नहायत आसान होता है. ऐसे मशूर मकामाद इम्तियाजी निशानात लैंड माप कहलाते हैं, स्कूल, हास्पिटल, पंचायत, अफिस वगएरा, नियर भई बोलते हैं ऐसा. हृर्ण ऑन मामो जाने इससे दो तस्वीर यह थीर पहली जाहिर करें थी अथे सैथा के यह देशनात और सुन बहुद को जाहिर करते हैं. यह हैं लांग मार्क सिंबल्स पोस्टाफिस है बोर्वेल है यह घर है स्कूल है बोलते ना इससा मामुजा ने हर्शा से कहा के इन अलामतों को मुशायदा करते हुए दिये गए गाउं के खाली नक्षे में इन अलामतों की निशानदा ही करें अलामतों पर अपनी तसुरत को नक्षा कहते हैं इसको नक्षा बोलते हैं अब हम ऐसा बक से क्या सिके है हर रात के खाने से फिरोग होकर अपने मामुजान के साथ धर के आंगर में पहुंचे और चार पाई पर लेट गया आस्मान की जानिब देखते हुए इसने अपने मामुजान से पूछाया अज हैं ऐसे गासिए हैं हमारे घर के अत्राफ के अलागे अजर बाई यह सब तरफ या जानिब साइ्प कह लाथे हैं मश्री घ्राज इन्षान लेंड माप कहते है नहीं हो चुका है ली कंपील इभेड हो चुका है है में वाया ले सब्सक्राइब कर दये हैरा हाँ